chicken मैंने 1 किलो मंगाया है और इसको धुलने के लिए भिगो दिया है। 4 प्याज है मेरे पास, 3 टमाटर, मसाले। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें इन प्याज़ों को मिक्सी में पीस लेना है। तो सिर्फ प्याज पीसनी है। तो कढ़ाई में हम डालेंगे तेल सरसों का, या आप जिसमें बनाना चाहे बना सकते हैं। सरसों तेल डालेंगे, अच्छे से गर्म होने देंगे इसे। अब इसमें हम डालेंगे तेज पत्ता। अब इसमें हम डालेंगे अपना पिसा हुआ प्याज। हाँ बेटा, मिक्सी में डालेंगे हम लहसुन, अदरक और हरी मिर्चा, लाल मिर्च साबुत। तो मैं ये गरम मसाला मैं यूज़ करती हूँ, साबुत धनिया, साबुत जीरा, काली मिर्च, लौंग, थोड़ी सी बड़ी इसको दालचीनी बोलते हैं। सब मैंने डाल दिया है इसको मिक्सी में। अब इसमें डालेंगे हल्दी, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। अब इसमें डालेंगे नमक और इसको हल्का सा पानी डाल के हम पीस लेंगे। तो ये हमारा मसाला पीस चुका है मसाले। तो गाइस हमारा मसाला थोड़ा सा भुन चुका है। इसमें हम डालेंगे अब थोड़ा सा चिकन मसाला, और इसको ज़्यादा नहीं भूनना अभी, फिर उसमें चिकन मसाला डाल देंगे 1 से 1.5 चम्मच तक, 1 किलो chicken के हिसाब से। तो इसको 3-4 मिनट इसको भी भूनेंगे। और जब तक हम टमाटर पीस लेते हैं। तो गाइस हमने यहाँ टमाटर पीस के रखा हुआ है। अभी हमें थोड़ा सा मसाला और भूनना है और इसमें हम डाल देंगे chicken, अपना धुला हुआ chicken डाल देंगे। अभी दिखाते हैं इनको। एंड इसमें हम डाल देंगे अब टमाटर। कोई भी चीज़ आपको बिल्कुल पीसनी नहीं है, हल्का सा कोशिश करें कि मोटा रहे, चाहे टमाटर हो चाहे मसाले हो, बिल्कुल थोड़ा दरदरा टाइप का, बिल्कुल बारीक एकदम पीस के चटनी नहीं बनानी हमें, इससे टेस्ट अलग आता है, ठीक है। और इसको थोड़ा अच्छे से चला के, तो गाइस इसमें मैंने ना अभी कुछ पानी वानी कुछ नहीं डाला और इसको ढक देंगे। अब एक ढक्कन से इसको ढक देंगे। गाइस इसको हम ढक देंगे और आँच हम थोड़ी कम कर देंगे, बिल्कुल फुल पे नहीं रखेंगे, ठीक है। तो इसको हमने ढक दिया है। गैस आप थोड़ा कम कर दीजिए। तो गाइस 15-20 मिनट हो चुके हैं, इसको अब हम खोल के देखते हैं। देखिए कलर चेंज हो गया कितना। अभी इसमें बहुत कसर है, मसाला देखिए आप, बिल्कुल बढ़िया वाला मसाला है। अब इसको हम थोड़ा देर और छोड़ देंगे। इसमें मैंने गाइस पानी नहीं डाला है, बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है। तो देखिए गाइस 10-15 मिनट के बाद मैंने दोबारा इसको खोला है और ये बिल्कुल पककर तैयार है। इसका तेल बिल्कुल ऊपर आ गया है क्योंकि सब कुछ अच्छे से भून चुका है। अब इसमें हम डालेंगे अपनी कटी हुई धनिया। तो I hope आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और सर्दी में गर्मा गर्म chicken एंजॉय करिएगा। तो देखिए ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। इसकी ग्रेवी आप देखिए, सिर्फ उतने ही मसाले से जो मैंने आपको इस वीडियो में सारा दिखाया हुआ है। आप इसको चावल रोटी किसी भी चीज़ से खा सकते हैं। तो लेग पीस तो मेरा फेवरेट है, आपका कौन सा है तो कमेंट में बताइएगा। Thank you so much guys. ये देखिए बिल्कुल गल चुका है, बिना पानी डाले हमारा chicken रेडी है, अपने ही मसालों के स्वाद में पकता हुआ। तो धन्यवाद गाइस, बाय। अपना ध्यान रखिएगा, लाइक सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you so much.